पचास करोड़ मर जाएँगे तब आवाज उठाएँगे। तब भी आप फूल बरसाते रहे, तालियाँ बजाते रहे, घर के बाहर निकलकर दिया जलाते रहे और modi modi करते रहे। साढ़े सात लाख, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा लोग एक्टिव पेशेंट हैं भारत में और बासठ हजार से ज्यादा लोग मर चुके हैं। दोस्तों, मैंने कहा था जब 500 लोग बीमार थे, 50 लोग भी नहीं मरे थे, तब मैंने कहा था कि कब आप आवाज उठाओगे अपने प्रधानमंत्री के खिलाफ जिसने corona virus की साजिश करके भारत को corona virus की आग में ढकेला। corona virus की क्या सत्य है क्या झूठ है, इस पर बाद में बात करेंगे। तो कब आवाज उठाओगे? जब 50 लोग मरे थे, नहीं आपने कुछ नहीं बोला, आप तालियाँ बजाते रहे, आप थालियाँ बजाते रहे। जब 500 लोग मर गए तब भी आपने कुछ नहीं बोला, आपने modi के कहने पर तालियाँ बजाई, थालियाँ बजाई। जब 5000 लोग मर गए तब भी आप फूल बरसाते रहे, तालियाँ बजाते रहे, घर के बाहर निकलकर दिया जलाते रहे और modi modi करते रहे। जब पचास हजार मर गए तब भी आप मौन हैं और अब तो आपका प्रधानमंत्री, तथाकथित प्रधानमंत्री भी नैपथ्य में चला गया है, पर्दे के पीछे चला गया है, छुप गया है, पूंछ दबा करके भाग गया है, ये कह सकते हैं। देश को कोरोना की आग, आग में झोंक करके मरने के लिए छोड़कर वो छुप गया है। दोस्तों, आज पचास हजार से ज्यादा यानी बासठ हजार से भी अधिक लोग मारे जा चुके हैं, तब भी आप मौन हैं। तो क्या अब पाँच लाख, मैंने पहले ही कहा था कि क्या आप पाँच लाख लोग जब मर जाएँगे तब आवाज उठाएँगे, या पचास लाख लोग मर जाएँगे तब आवाज उठाएँगे, या फिर पाँच करोड़ मर जाएँगे तब आवाज उठाएँगे, या पचास करोड़ मर जाएँगे तब आवाज उठाएँगे। तब तो अगर गुणा भाग किया जाए, <clears throat> अगर जनसंख्या के अनुसार अनुपात निकाला जाए, तब तो हर घर में दो चार लोग मर चुके होंगे। क्या तब आप आवाज उठाएँगे? दोस्तों, ये पापी आपका नराधम तथाकथित प्रधानमंत्री देश पर शनि की तरह विराजमान है और जब तक ये उस कुर्सी पर बैठा है, आप मरने के अलावा कुछ नहीं सोच सकते। दोस्तों, अभी गणेश चतुर्थी गई, उसके पहले ईद, उसके पहले दूसरे और त्योहार, पता नहीं कितने त्योहार आए और गए। इन सात सालों में, इन छह सालों में नरेंद्र modi के कार्यकाल में, भस्मासुर के कार्यकाल में आपने, हमने, किसी ने एक भी त्योहार खुशी खुशी मना सका है? क्योंकि आप अगर खुश हैं, आपने 15 अगस्त मनाया, आपने 15 अगस्त पर लाल किले से अपने प्रधानमंत्री का एक झूठ, झूठों का पुलंदा सुना, लेकिन आपको मिला क्या? दोस्तों, अब हम आते हैं उस विषय पर। पहले तो मैंने बता दिया कि क्या corona virus भारत को किस तरह जकड़ चुका है और क्या करेगा, अभी क्या किया और आगे क्या करेगा। दोस्तों, मैंने कहा कि क्या 50 करोड़ लोग मारे जाएंगे तब आवाज उठाएंगे, और तब तो आपके हर घर में 25 करोड़, भारत में जनसंख्या के अनुसार 25 करोड़ परिवार रहते हैं। 5 लोगों का एक परिवार माना जाता है एवरेज, तो 25 करोड़ परिवार रहते हैं। जब 50 करोड़ लोग मर जाएंगे मेरे दोस्तों, तो हर घर से कम से कम 2 आदमी, किसी के घर में 4 तो किसी के घर में 1, हर घर में एवरेज 2 आदमी मारा जाएगा corona virus से। क्या तब तक आप मौन रहेंगे? ये एक सवाल है।
Press the bell icon and never miss any update from TNNI.